है लो राम राम जी गुड़ी इवनिंग कैसे हैं आप सबाई होप आप सब अच्छे होंगे आप सबका बिलकम है साधना रियल ब्लोग चैनल में तो पती देव इधर सिचाई कर रहे हैं बाहर और पानी मैंने भरके रखे हैं अभी फ्रेज में रखूंगी यूनिंग से आज ब्लोग स्टार्ट हो रहा है बच्चे गए हैं टूशर पढ़ने इसलिए देखिए खाली है नई तीनों इहीं सोर मचाते रहते हैं और यह बिश बच्चों को पाट के दूँए इस टाइम बच्चों का यह फेवरेट है और जो सिस्टर मेरी कह रही है क्या नाम उनका यह सिस्टर है वह तो इतनी भयानक बद्दूआ दे रही हैं मुझे मैं क्या बताओं बोलती है साधना आप तो ऐसे डरा देती हो ऐसे यह कर देती हो यह भगवान तो प्रॉब्लम्स आपके साथ सेयर न करूं तो आफ़त करते हो आप लोग कहते हो कि उच्छ बताती नहीं हो हुआ क्या है और बोल दो बता दो तो आप कहते हो कि विव के लिए सब करते हो मेरे समझ नहीं आता करना है तो क्या करना है इसलिए मैं अपने हिसा कि मैं जा रही हूं चाय बनाने और म्यूट कर रखा यह लोग डांस कर रहे हैं बच्चे खर भूजा खाके जिन गये हैं लगा के डिक साउंड बुफर उसमें डांस करें सब लोग बेटा में हां वीडियो बना रही हूं तो आप लोग आप बाद में डांस करना वो लोग और ने मम में आप बाद में वाइस ओवर कर ढ़िएगा वीडियो सामने से मत बना वैसे मैं जब ब्लॉ बनाते ऊना तो झुज्न वाइन से गाइत करते हैं जब तक मैं सामने से बात नहीं करते हैं यहां मैं साहँ बता रही हूँ बच्चों से बारे में यह लोग शोर मचाा रहे हैं यह लोग डांस कर रहे हैं तो इससैंब्लोग डालब यह और ते बातेature być का रहाई है मेरे ब्यूज डाउन जा रहे हैं तो प्लीज एवरीवन फ्रेंड्स जो कोई मेरे चैनल में न्यूज आता है वो स्ट्राइब कर ले और फुल वीडियो देखिए थोड़ा सा सेयर भी कर देजिए जिससे ना थोड़ा सा मेरा भी सपोर्ट होता रहे क्योंकि आप सब पर ना स काम करने चली गए थी बच्चों के पास फोन रहता ना वो गेम ओम खेलते रहते थोड़ा बहुत कर लेती हैं और यह सिर्फ एक कफचा है जो बन रही है तो उन सिस्टर को मैं यही कहना चाहूंगी देखिए अगर ब्लॉग में कोई प्रॉब्लम हो तो आपने बताया है मै उसे और अच्छा करने की कोशिश करूंगी लेकिन ना सब्सक्राइब न कीजिए ना अनफॉलो कीजिए और यह मत कहिए कि मैं आपको ब्लॉग बिल्कुल नहीं देखूंगी क्योंकि मेरे हिसाब से एक एक इंसान इंप्वार्टेंट है हमारी लाइफ में हमारे वीडियो माहिश करने में में यहिल्कुल नहीं करने में चान कोई नफ देखोगी तो इन्सान हमारी लाइफ में बहुत इंप्वार्टेंट हैं कभी घमनड में रएका है कौनhouse से खेत की मूली है यह वो ऐसा मैं न बोलती हूं न मैं चाहती हूं कि कोई बोले तो आप बिल्कुल ना सब्सक्राइब करिएगा मेरे वीडियो जरूर देखेगा क्योंकि एक सब्सक्राइबर से बहुत फर्क पड़ता है मुझे और देखिए आज जनना चूले में खाना बन है लोटी को तो न्हुन निकाल दिया है अच्छे से कि लिदी कि लड्स को दियुंगा तो फर या च्छी रोटी है फूली फूली में भी धिन भांद साथा महीने बाद एस छूले की रोविडियों मैं बना रही हो तो अधनी एच्षी तो नहीं पन रही है ब्याने में मज जाएगा और यह नाइट का टाइम है बज रहे हैं साड़े साथ बज रहे होंगे घड़ी तो मैंने नहीं देखी इतना खराब मेरा चूला है आप लोग प्लीज हसिए का नहीं कोई कोई ना भी हसने भी लगता है मेरी आदत है मैं जो रियल्टी मेरी होती में वही दिखा दे यह देखिए गर्माकरम रोटिया बन गई है यह सब्जी भी मैंने चूले में ही बनाई है और कसम सितनी यम्मी सब्जी बनी थी में वाइस वर करें जब हम लोग ने खाया था रियली में बहुत अच्छी बनी थी जो कि केवल आलू टमाटर के सब्जी है बड़ सो यमी मतल करें थे थोड़ा सा एक्साइट थे खाने में बच्चे वैसे बनता है तो बुलाना पड़ता है इधर चूले मन रहता सब्सक्राइब और बच्चे जब चिलते हैं तो मुझे तिनी जीजादा गुसा आती है रिएल में आप सब भी बताइए कि अगर आप लोगों गुसा आती हो तो मारती तो नहीं हो बच्चे को कि ये देखें भड़ी हूंम है हर्ष बोल यह देशी निलती बाद इतना ग Теперь निकल रहा है क्योंकि न पानी इतना पानी वाला दूर्द मिलता है कि और अभी नहीं निकलती मलाई ही नहीं को जब मलाई नहीं निकले तो घी डिन पंदरा दिन में कमसे कम द्यूंद से उपर बना लेती थी 15 अभी लिदी और यह मुझे लगते एक मंतका हाई सायद घी सब्सक्राइब तो इसे जखा दी हूं यह देखिए एक पा होगा कम से कम बहुत ही कम निकलता है तो सारा काम रात को ही फिनिस कर लोंगी और मॉर्निंग में उठोंगी तो अपना जाड़ू पोछा परता सब करूंगी क्योंकि यो सब करने का मन नहीं है नाइट के टाइम में ऐसे चूले में खाना बना है तो उजाले में ही सब अच्छे से साफ कर पाऊंगी रात को नहीं तो यह मेरा घी पग गया है और समान खुझी लेकि आए थी वैसे ही रखा है क्योंकि जब चूले में खाना बनाऊना फ्रेंड्स जो लोग रिगुलर ना बनाते होंगे उनको पता होगा देकी लेक्ट एे कोुदान खुछे लेसे अले मे कर दो इसाले में ही रखा देशा कर दो झाले में है हुणू